गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। BTC छब्बीस हज़ार नौ सौ चौंतीस पर अभी ट्रेड कर रहा है और लगभग ये अभी आधे परसेंट के आसपास डाउन है। और कल भी यही हाल था, कल सत्ताईस हज़ार क्रॉस कर चुका था और उस टाइम मैंने बोला भी था देखिए यहाँ ये कोई बहुत विश्वास वाला इसका जो टारगेट चल रहा है अभी जहाँ पर ये ट्रेड कर रहा है वो कोई विश्वास वाला नहीं है। यहाँ से ये अप की चांस कम है, डाउन के चांस ज़्यादा हैं, तो ये अप एंड डाउन कहीं भी जा सकता है। तो मैंने कहा था कि भाई चलेगा, ये चलाने से चल रहा है, यानी जो मार्केट के प्लेयर्स हैं यानी एक्सचेंज और वेल्स, वही इसको अभी ऊपर और नीचे कर रहे हैं, क्योंकि पीछे से कुछ भी न तो स्टॉक मार्केट से कुछ ऐसा पॉजिटिव निकल रहा है, न फाइनेंशियल मार्केट से और कुछ ऐसा पॉजिटिव निकल रहा है, न सरकारों की तरफ से कुछ भी ऐसा पॉजिटिव निकल रहा है जो कि मार्केट अभी ऊपर जाए। तो केवल मैनिपुलेशन, वही ये कह सकते हैं कि भाई ठीक है, थोड़ा सा ऊपर थोड़ा सा नीचे, तो आप पहले शॉर्ट्स वालों को काट लो, फिर वो लॉन्ग वालों को काट लो, तो वही सब चल रहा है। तो जिसकी पोजीशंस ज़्यादा होती हैं वो अपने हिसाब से उधर ही गेम खेल देते हैं। अब यहाँ देखिए BTC अभी जो है, BTC के साथ साथ इथेरियम भी नीचे और बाकी सारा देख रहे हैं आप, पूरा रेड जोन में आप मार्केट है अभी। और BTC अभी धीरे धीरे गिर ही रहा है अभी, जैसी देखिए एक अच्छा शार्प फॉल आ रहा है, देखिए अभी रिसेंटली ये सब चल रहा है। और आप ये यहाँ पर देखिए कल जो ये आपका प्राइस था छब सत्ताईस हज़ार और छः सौ, साढ़े छः सौ के आसपास का कल प्राइस था, ये साढ़े दस ग्यारह के आसपास का टाइम था ये, और वहाँ से गिर के अब ये छब्बीस हज़ार नौ सौ यानी लगभग एक हज़ार के आसपास का ये डाउनफॉल अभी थोड़ी देर में हो जाएगा। तो यहाँ आपका देखिए लगभग सात सौ आठ सौ डॉलर का तो डाउनफॉल BTC में आ चुका है। तो वही हमेशा देखिए एक हज़ार डॉलर के आसपास अप एंड डाउन ये होता रहता है। तो उसकी वजह वही रहती है कि भाई देखिए वो एक हज़ार डॉलर में अपना जो है अच्छा खासा कमा खा लेते हैं। तो BTC में सब यही चल रहा है और कुछ भी अभी भी जो इसका चल रहा है हिसाब किताब देखिए ये भी कोई बहुत भरोसेमंद नहीं है। आप ये कहें कि यहाँ पर ये कोई टिकेगा नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है, ये और डाउन जा सकता है। तो अभी तो यही सब चल रहा है। और देखिए डोमिनेंस भी इसका लगभग छियालीस दशमलव दो आठ परसेंट का है, तो डोमिनेंस भी लगभग इसी के आसपास है, ना तो इससे ज़्यादा घट रहा है ना इससे ज़्यादा भी बढ़ रहा है। तो देखिए डोमिनेंस अगर बढ़ेगा तो फिर ये हो जाएगा ठीक है जी पैसा आने लगा BTC में, तो वो अभी ऐसा कुछ आता हुआ दिख नहीं रहा है। तो जो भी है थोड़ा सा आप अलर्ट रहिए, क्योंकि ये पंप डंप के खेल से आप थोड़ा सा सतर्क रहें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि ये गेम आपके लिए नहीं है। ये तो केवल जैस्मी के बारे में थोड़ा कुछ बताना चाहूँगा। देखिए जैस्मी अभी थोड़ा सा डाउनफॉल में, लगभग दो परसेंट डाउनफॉल में है। और ये देखिए जैस्मी को BINANCE ने एक्चुअली इनोवेशन जोन में डाल दिया है। तो अब वहाँ डालने का मतलब ये नहीं हो गया कि साहब उसको वहाँ से रिमूव कर दिया है, वो अभी भी अवेलेबल है। लेकिन हाँ ये रहेगा कि इनोवेशन में डालने का मतलब ये हो गया अगर ट्रेडिंग वॉल्यूम आएगा, इसमें लोग इंटरेस्ट दिखाएंगे तो देखिए वहाँ पर रहेगा। अगर वहाँ नहीं, ये क्यों डाला जा रहा है, इसी वजह डाला जा रहा है कि आप भी थोड़े सतर्क हो जाएं, अलर्ट हो जाएं कि कहीं ना कहीं जैस्मी में अब प्रॉब्लम है।
अगर ट्रेडिंग वॉल्यूम आएगा तो ये रहेगा, नहीं तो फिर बाद में डीलिस्ट कर दिया जाएगा। तो अभी वो खतरा नहीं है, लेकिन एक तरह से इनोवेशन जोन में डालने का मतलब ये हो गया कि कहीं ना कहीं आपको चेतावनी दी गई है कि भाई हम तो सतर्क हो गए, आप भी सतर्क हो जाइए। अपने फंड को चाहो या आप यहाँ से विड्रॉ कर लो, चाहो आप यहाँ रखो, या फिर आप जैसी आगे सिचुएशन हो उस उस हिसाब के लिए आप अलर्ट रहें। तो ये मतलब है आप यहाँ पर थोड़ा सा बस ये ध्यान रखें, जिसकी भी जैस्मी में होल्डिंग है, अगर BINANCE के पास देखिए इसमें ट्रेडिंग वॉल्यूम आएगा तो तो ये BINANCE पर रहेगा और नहीं तो वहाँ से ये रिमूव हो सकता है। देखिए मैं मार्केट में जाके अगर दिखाता हूँ तो अभी भी BINANCE पर अवेलेबल है। आप ये कहेंगे BINANCE पर नहीं है, ऐसा नहीं है। तो आप BINANCE पर इसको अवेलेबल अभी तो रखेंगे, लेकिन क्या है कि ये इनोवेशन में जोन में पहुंच गया है तो थोड़ा सा खतरे की बात हो गई है। तो आप ये ना समझें कि ये यहाँ पर जो है अभी सुरक्षित है। कुछ LADYS कॉइन, यही कल से चर्चा का विषय है और पूछा भी इसके बारे में ज़्यादा जा रहा है। तो देखिए अभी तो इसमें कोई बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव नहीं है, क्योंकि अभी लगभग एक डेढ़ परसेंट के आसपास ये अप ट्रेंड में है ट्वेंटी फोर आवर में, और प्राइस भी लगभग ठहरा हुआ है। कोई बहुत ज़्यादा इसमें आप कह सकते हैं कोई बहुत ज़्यादा अप ट्रेंड इसमें नहीं है अभी। लेकिन हाँ, मैंने आपको कल इसके बारे में डिटेल में चीज़ें समझा दी हैं कि भाई देखिए बहुत कुछ इसमें जो है बस वही है कि पंप डंप वाली सिचुएशन है। आप रिस्क ले सकते हैं कि आपको शॉर्ट टर्म में कुछ मिलता है प्रॉफिट तो उसे आप ले लीजिए। यहाँ पर आप वो कहते हैं लॉन्ग टाइम होल्ड वाली कोई सिचुएशन ना बनाएं। ऐसे किसी भी कॉइन में, चाहे वो pepe हुआ, चाहे आपका ये LADYS हुआ, या एक और पेपा आ रहा है, या आपका ये कौन सा ओगी, और आपके और भी कई सारे इस तरह के जो टोकन आ रहे हैं, उनमें लॉन्ग टाइम की तो बिल्कुल भी ना सोचें। आप ये केवल शॉर्ट टाइम के लिए रखें कि आप जब भी ऊपर जाता है उसको बेसेल कर दीजिए, जब नीचे आता है बाय कर लीजिए। तो वहाँ क्या है, प्रॉफिट लें, अपनी जेब में डालें। सबसे बेस्ट स्ट्रेटजी यही है। और ऐसे टोकन्स के बारे में साहब कोई भी कुछ भी नहीं कह सकता। आप कई बार पूछते हैं सर इसके बारे में बता दो, तो इस बारे में हम क्या बता दें, क्योंकि ये तो है ही पंप डंप वाले टोकन। तो आप यहाँ पर सिर्फ अपनी एक यही स्ट्रेटजी बना के रखो कि ऊपर जाता है सेल कर दो, नीचे आता है बाय कर लो, बस प्रॉफिट अपनी जेब में डालो। इसमें लॉन्ग टाइम का कोई सिचुएशन नहीं है। जब क्लियर कट है कि उनका ना कोई यूज केस है ना कोई फंडामेंटल है, तो ये जाएंगे कहाँ? जब इनके पास कुछ है ही नहीं तो आगे ऊपर जाने के लिए कुछ तो चाहिए ना, तो वो चीज़ इनके पास है ही नहीं। तो बेहतर है कि प्रॉफिट लो, जेब में डालो, फिर बाय कर लो, नीचे आता है तब, बस यही अपनी स्ट्रेटजी बना के रखो। इन ऐसे टोकन्स के बारे में किसी से कुछ मत पूछो, क्योंकि कोई भी कुछ भी नहीं बता सकता और ना ही इनका कोई टीए या और कुछ हो सकता है। जब कुछ है ही नहीं तो होगा क्या? तो इसलिए आप सीधी सी बात सबके लिए है, जितने भी टोकन है इस टाइप के, उनमें बस एक ही फंडामेंटल यूज करना है आपको, डिप में बाय कीजिए, ऊपर जाता है सेल कर दीजिए, बस यही एक फॉर्मल फॉर्मूला आप अपना के रखें। डॉज कॉइन, इसमें साहब देखिए वही हंड्रेड क्वाड्रिलियन बर्निंग की जो न्यूज़ चल रही है, तो वो एक जून को आपको जो है इसके बारे में पता चल जाएगा आखिर जो है प्रपोजल में क्या रहा। लेकिन यह है कि वो हो जाएगा पास, क्योंकि डाओ भी जब भाई इस तरह का प्रपोजल आता है तो कुछ ना कुछ टीम पहले से सोच के ही लाती है, तो वो ये कंफर्म हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो लेकिन अब जो बर्निंग का है वो एक जून के आसपास का रहेगा।
तो आप वहाँ पर थोड़ा सा इसमें वॉलेटिलिटी देख सकते हैं, लेकिन वो जितनी अगर ये बीएससी पर इसको अगर बंद करते तो देखिए साहब प्राइस में बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त यहाँ पर जो है उछाल आपको देखने को मिलता। लेकिन चूंकि इथेरियम चेन पर हो रहा है इसलिए बहुत ज़्यादा की उम्मीद मत करना मेरे भाई। कभी आप फोमो करके भाई हिस्ट्री बना रहा है, ये हंड्रेड क्वाड्रिलियन बंद करेगा तो प्राइस तूफान आएगा, कुछ नहीं ऐसा होने वाला। थोड़ा बहुत जो आएगा वो उसको आप अपना कैश कर लीजिए, यही कहूँगा। लेकिन हाँ, अगर यही बीएससी पर अगर इतना बर्न होता तो भाई साहब आपको एक अच्छा खासा रिटर्न यहाँ दिखाई देता। लेकिन हाँ, जो जीरो परसेंट जो उसका इथेरियम का जो फीस का था वो ज़रूर आपका प्रपोजल पास हो गया, तो उससे देखिए कोई बहुत ज़्यादा फर्क पड़ना नहीं है, क्योंकि इथेरियम पर बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शन हो भी नहीं रहा है। जितना ट्रांजैक्शन हो रहा है वो बीएससी पर ज़्यादा हो रहा है। तो जब टीम भी चालाक है, उन्होंने बीएससी पर ऐसा कुछ भी नहीं किया है, वो केवल इथेरियम चेन पर कर रहे हैं जहां पर ज़्यादा है ही नहीं कुछ। तो आप इस चीज़ को थोड़ा सा समझ के चलें, केवल फोमो क्रिएट किया जाएगा तो थोड़ा सा अलर्ट रहें और जो थोड़ा बहुत आपको मिलेगा उसको कैश जरूर कराएं। तो हम हैं baby doge के देखिए ऑफिशियल पेज पर Twitter पर, और वहीं पर देखिए वर्ल्ड रिकॉर्ड, वही उसी की बातें चल रही हैं सारी, जो आपका हंड्रेड क्वाड्रिलियन बर्निंग का है उसी के बारे में एक तरह से ये वो कहते हैं हवाबाजी, आप यही कहेंगे और क्या कहेंगे अपनी शुद्ध देसी लैंग्वेज में कि हवाबाजी की जा रही है। भाई ठीक है, ये रिकॉर्ड बन रहा है, लेकिन इन्वेस्टर को कितना फ़ायदा होगा उसके बारे में सोचिए ना। तो वो देखिए साहब ऐसा कुछ भी नहीं है सोच रहे हैं, केवल अपनी हवाबाजी में लगे हुए हैं। Our proposal look like it will pass resulting in zero percent fee on Ethereum tomorrow as well as hundred quadrillion burn on June first. देखिए साहब इन्होंने यहाँ एक तरह से ये डिक्लेयर भी कर दिया है कि साहब इथेरियम का जो है वो तो आपका कल पास हो जाएगा, तो होना ही है साहब। देखिए इथेरियम पे वैसे भी ज़्यादा ट्रांजैक्शन है नहीं, और जो हंड्रेड क्वाड्रिलियन का है वो एक जून का ये कह रहे हैं। तो बस मैं आपसे तो इतना ही कहना चाहूँगा, देखिए केवल इस पर नज़र बना के रखिए, और अगर थोड़ा बहुत जो भी आपको स्पाइक इसका मिलता है, देखिए थोड़ा बहुत तो आएगा, अब इतनी बर्निंग होगी तो थोड़ा बहुत तो जो बड़े बड़े लोग हैं वो थोड़ा बहुत तो इसको उछालेंगे, तो उस चीज़ का आप भी फ़ायदा उठाइए, लेकिन बहुत ज़्यादा की उम्मीद नहीं रखना। हाँ मैं ये बात फिर कहता हूँ कि अगर यही चीज़ बीएससी पर होती यानी बीएनबी चेन पर होती तो आपको एक बहुत मस्त यहाँ पर जो है आपको रिजल्ट दिखाई देता, लेकिन डेवलपर भी चालाक है ना, उन्होंने ये गेम एक तरह से यहाँ खेल दिया है। तो ये है साहब अपना Voltinu. तो देखिए Voltinu में जो इन्हें वी थ्री जो करना था वो इन्होंने एक तरह से कर दिया है, लेकिन अभी बहुत से एक्सचेंजों पर ये चेंज नहीं हुआ है। तो ऐसा इन्होंने देखिए यहाँ मैं आपको बहुत क्लियर कट बोलूँ, ऐसा कुछ इन्होंने अभी अपने यहाँ पर अपडेट भी नहीं किया है कि कब तक होगा, और जैसे ही कुछ अपडेट होता है तो मैं आपको ज़रूर कन्फर्म करूँगा। देखिए मैं आपको इनका ऑफिशियल पेज ही दिखा रहा हूँ कि ऐसा इन्होंने अभी कुछ नहीं बोला है। यहाँ इन्होंने अपनी तरफ से ये तो बोल दिया कि माइग्रेशन कंप्लीट हो गया है, लेकिन अभी ये जो एक्सचेंजों पर है वो कब तक होगा, कैसे होगा, वो ये बाद में कोई अपडेट करेंगे तो आपके सामने वो चीज़ भी आ जाएगी। लेकिन अभी फ़िलहाल ऐसा कुछ भी नहीं है।
Hey, fellas, knock off all that high society crap and play some of this.
हाँ लेकिन जो इनका burning होना है वो आज होना है, यानी कि एक मिलियन डॉलर का Voltinu जो बर्न होना, तो आप यहाँ थोड़ा सा बस नज़र बना के रखें।
High society crap and.
लेकिन अगर we to से we three में जो हुआ है वो एक्सचेंज कब तक करेंगे ये एक्सचेंजों पर डिपेंड करता है। बाकी हाँ Voltinu की तरफ से शायद ये चीज़ें कंफर्म हो चुकी हैं, तो वहाँ पे आप, आप भी कुछ नहीं कर सकते कि ऑटोमेटिकली चेंज होगा। तो आप ये बिल्कुल भी टेंशन में ना लें कैसे जो हमारे पास है वो चेंज क्यों नहीं हुआ, तो वो एक्सचेंजों की जिम्मेदारी है, अपने आप आपको वो कन्वर्ट करके देंगे। तो आप टेंशन फ्री रहिए, इसमें, इसमें आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो Voltinu में जो लोग पूछ रहे थे कि सर वो कन्वर्ट क्यों नहीं हुआ, तो देखिए अभी तो Voltinu वालों ने भी ऐसी कोई कन्फर्मेशन दी नहीं है, और बाकी वो ऑटोमेटिकली होगा, तो आपके करने के लिए तो वैसे भी कुछ नहीं है, तो आप एक्सचेंजों पे छोड़ दीजिए, वो ऑटोमेटिकली अपने आप कन्वर्ट कर देंगे। तो यही थे अभी तक के अपडेट, बाकी चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।